हे एवरीवन, मैं हूं गौरव मिश्रा और आप सभी का स्वागत करता हूं Magnet Brains के एक बिल्कुल ही नए सेशन के अंदर। और आज के सेशन में हम क्लास 9th के मैथ्स के Chapter 7 यानी कि triangles की शुरुआत करने जा रहे हैं। यानी कि ये जो वीडियो है फोकस्ड होगी, introduction वीडियो है आपके Chapter 7 triangles पे। इंट्रोडक्टरी बातें जो होती हैं किसी चैप्टर को शुरू करने से पहले, वो सारी बातें आपको इस वीडियो के अंदर बताई जाएगी। ये वीडियो एक टेम्पो सेट करेगा हमारे पूरे चैप्टर को सीखने के लिए और सॉल्व करने के लिए, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। और अभी तक अगर आपने क्लास 9th के मैथ्स को पढ़ना चालू नहीं किया है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्लास 9th के मैथ्स के प्लेलिस्ट के लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करिएगा तो क्लास 9th के मैथ्स की नए सेशन की प्लेलिस्ट आपके सामने होगी। जो भी वीडियो अभी तक आपने नहीं देखी है उसको जरूर आप देख के आइएगा, आपके कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से क्लियर कर देगा, आपके अंडरस्टैंडिंग को बहुत ज्यादा अच्छी कर देगा। तो यही सारी बातों को ध्यान रखते हुए ये बात आप जानते हैं कि Magnet Brains वो प्लेटफॉर्म है जहां पे एजुकेशन कंप्लीटली फ्री है, यानी कि यहां पे दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद बाकी चैप्टर्स पढ़ाने के लिए आपसे कोई भी पेमेंट नहीं लिया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं कि भैया introduction के नाम पे आपको triangles में क्या बताया जाएगा। अब जैसा कि आप मेरे स्टाइल से वाकिफ होंगे, हम शुरुआत करते हैं एकदम बेसिक से, यानी कि शुरुआत करेंगे हम छोटी-छोटी चीजों से। तो चैप्टर का नाम अगर ट्रायंगल है तो शुरुआत होनी चाहिए ट्रायंगल से कि यार ट्रायंगल होता क्या है। तो बेसिक डेफिनेशन दे रहा हूं जो आप छठवीं, पांचवी या सातवीं या कह लो कहां कहां नहीं पढ़ के आए हो। तो डेफिनेशन कहता है a closed figure having three side, three vertices and three angles is called a triangle. तो अगर ट्रायंगल को डिफाइन करना है तो आप बोलेंगे ये क्लोज्ड फिगर है। सबसे इंपॉर्टेंट शब्द यहां पे है कि जो आपका फिगर है, इस जो भी ज्योमेट्रिकल शेप आप बनाने वाले हैं वो फिगर क्लोज्ड है, यानी कि सारे के सारी लाइनें जो है एक दूसरे से मीट करती हैं। तो ये क्लोज्ड फिगर है जिसमें कितने साइड्स हैं, जिसमें आपके पास तीन साइड हैं, जिसमें आपके पास तीन वर्टाइसेस हैं और जिसमें कितने एंगल होते हैं, तीन एंगल होते हैं। देखो तीन तीन आ रहा है, इसीलिए क्या बोलते हैं, इसीलिए तो ट्राई एंगल्स बोलते हैं। ये जो नाम है, नाम में ही तो बातें छुपी है। नाम है चैप्टर का ट्राई एंगल। ट्राई का मतलब होता है तीन, एंगल तो होते हैं एंगल। तो ऐसा फिगर जिसमें बने तीन एंगल और वो क्लोज्ड हो, उसको हम कहते हैं ट्राई एंगल। तो नाम में ही पूरे चैप्टर का समरी आपके लिए छुपा हुआ है। अब जैसे कि मैंने यहां पे आपके लिए एक फिगर बनाया है, क्या ये ट्रायंगल है? हाँ सर ट्रायंगल है। क्यों? क्योंकि सर ये क्लोज्ड फिगर है, इसमें तीन साइड है, तो ये ट्रायंगल है। अब इसमें कौन-कौन से तीन वर्टाइसेस हैं? वर्टाइसेस वो पॉइंट होते हैं जहां पे आपके एजेस मीट करते हैं। तो पहले मैं एजेस की बात अगर करूं या साइड्स की बात मैं अगर करूं तो यहां पे तीन साइड है, एक साइड ए बी है, दूसरा साइड बी सी है और तीसरा साइड ए सी है। यहां पे देखिए ये वाला जो साइड है ए बी है, ये वाला जो साइड है बी सी है और ये वाला जो साइड है आपके पास कौन सा है, आपके पास ए सी है। ये तीन साइड्स आपको यहां पे गिवन है।
जहां पे साइड्स मीट करते हैं उनको हम बुलाते हैं वर्टाइसेस। तो ये जो पॉइंट है जहां पे एबी वाला साइड और एसी वाला साइड मीट करता है, ये आपका एक वर्टेक्स है। वर्टेक्स जो होता है वो सिंगुलर होता है, प्लूरल नहीं होता है। वर्टाइसेस शब्द प्लूरल होता है, तो क्योंकि ये एक है, इकलौता है, इसीलिए हम बोलेंगे वर्टेक्स ए। जबकि यहां पे ये दूसरा पॉइंट है तो इसको हम बुलाएंगे वर्टेक्स बी, और ये तीसरा है तो हम इसको बुलाएंगे वर्टेक्स सी। ये तीन वर्टेक्स आपके सामने हैं। जब तीनों को साथ में बुलाओगे तो आप शब्द का इस्तेमाल करोगे वर्टाइसेस, जो कि वर्टेक्स का है प्लूरल। अब तीसरी बात आती है एंगल की, तो यहां पे तीन एंगल बनते हैं। ये एंगल है आपके पास एंगल ए, ये एंगल है आपके पास एंगल बी, और ये एंगल है आपके पास एंगल सी। ये तीन एंगल यहां पे बनते हैं। अच्छा, जरूरी नहीं है कि हर बार एंगल का नाम ए बी सी हो, आप इसको बड़े इनोवेटिव तरीके से भी लिखते हैं। जैसे देखिएगा, ये जो एंगल है, इस एंगल को हम लिख सकते हैं एंगल बी ए सी। ऑल्दो आपने अगर लाइंस एंड एंगल्स चैप्टर पढ़ा है तो आप ये सारी बातें जानते हैं, अगर नहीं देखा है इसीलिए मैं इस वीडियो में ये सारी बातें भी बताता हूं। तो ये एंगल आपके पास एंगल बी ए सी है, जबकि ये वाला जो एंगल है, ये एंगल है आपके पास एंगल ए बी सी। याद रखो, जो भी एंगल आपको चाहिए उसका वर्टेक्स बीच में आना चाहिए। जैसे कि आपको यहां पे एंगल ए चाहिए था तो उसका वर्टेक्स बीच में आया था, यहां पे एंगल बी चाहिए था तो उसका वर्टेक्स बीच में आया था, और अगर आपको ये वाला एंगल चाहिए तो ये एंगल कौन सा है, ये एंगल है आपके पास एसीबी भी कह सकते हैं और बीसीए भी कह सकते हैं। तो आप इसको बुला दीजिए एसीबी, कोई इशू नहीं है। याद रखो वर्टेक्स बीच में रख सकते हो, बाकी जो ए और सी है वो एक्सचेंज हो सकते हैं। सी सी बी ए भी कह सकते हो, ए बी सी भी कह सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो ये एक ब्रीफ introduction था आपके पास ट्रायंगल के बारे में। अगर आपको आइडिया होगा तो हम इस चैप्टर में congruent triangles की प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं। इनफैक्ट हम समझने वाले हैं कि congruent triangles क्या होते हैं और उन सारी चीजों के लिए क्राइटेरिया वगैरह अपन पढ़ेंगे। तो अभी मैं वहां पे ना जाते हुए मैं आपसे बात करता हूं कि अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि triangles के कितने टाइप्स होते हैं, बहुत जरूरी है ये बात जानना, क्योंकि जनरली हम में से कई बच्चे ऐसे होते हैं जो टाइप्स ऑफ ट्रायंगल से वाकिफ नहीं होते हैं। तो यहां पे हल्का सा डिस्कशन मैं आपसे करता हूं टाइप्स ऑफ ट्रायंगल पे, यानी कि triangles के अलग-अलग प्रकार, triangles के क्या अलग-अलग प्रकार। तो देखिएगा, सबसे बेसिक टाइप जो मैं यहां पे लिखूंगा, मैं यहां पे दो टाइप्स में क्लासिफिकेशन करूंगा triangles का। एक होता है on the basis of angles, यहां पे जो मैं क्लासिफिकेशन कर रहा हूं वो क्लासिफिकेशन है on the basis of angles, यानी कि एंगल्स के बेसिस पे मैं triangles का क्या करूंगा, क्लासिफिकेशन करूंगा। जबकि यहां पे मैं क्लासिफिकेशन करूंगा on the basis of sides, यानी कि साइड के बेसिस पे मैं एंगल्स triangles का क्या करूंगा, क्लासिफिकेशन करूंगा on the basis of sides. तो यहां पे एंगल्स और यहां पे साइड्स के बेसिस पे क्लासिफिकेशन होगा। तो एंगल्स के बेसिस पे क्लास, कैसे क्लासिफाई हम करें, तो यहां पे सबसे पहला ट्रायंगल आता है जिसको हम बुलाते हैं एक्यूट एंगल्ड ट्रायंगल। कौन सा ट्रायंगल? एक्यूट एंगल ट्रायंगल। अब ये एक्यूट एंगल्ड ट्रायंगल क्या होता है? तो जो एक्यूट एंगल्ड ट्रायंगल होता है ये एक ऐसा ट्रायंगल है जिसमें तीनों के तीनों एंगल जो होते हैं एक्यूट होते हैं। एक्यूट का मतलब समझते हो, एक्यूट एंगल वो एंगल होता है जो कि 90 डिग्री से छोटा है। तो अगर मैं यहां पे बात करूंगा एक्यूट एंगल ट्रायंगल की, तो चलो ना एक ट्रायंगल अपन बनाने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मैंने ये ट्रायंगल आपके सामने बनाया, क्या ये ट्रायंगल एक्यूट एंगल है? तो आप बोलोगे सर हमें तो आप एंगल के मेजरमेंट्स बताइए, तो मैं ले लेता हूं। मान लो इसका मेजरमेंट जो है आपके पास 50 डिग्री है, इसका जो मेजरमेंट है आपके पास 60 डिग्री है, तो 60 प्लस 50 110 हो गया, तो मान लीजिए इसका मेजरमेंट जो है आपके पास 70 डिग्री है। अच्छा, आपसे कोई बोले कि यार हमें कैसे पता कि ये तीनों एंगल का जो मेजरमेंट लिखा गया है ये सही है या गलत है, तो आपको याद होगा last chapter lines and angles, उसमें मैंने आपको एक प्रॉपर्टी पढ़ाई थी। प्रॉपर्टी का नाम था एंगल सम प्रॉपर्टी। तो जरा हम समझ लेते हैं कि एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होता है। समझिए हम क्या पढ़ना चाहते हैं, हम पढ़ना चाहते हैं एंगल सम प्रॉपर्टी। किसका एंगल सम प्रॉपर्टी? तो एंगल सम प्रॉपर्टी हम पढ़ना चाहते हैं एक ट्रायंगल की। तो जब आपके पास एक ट्रायंगल होता है, कोई सा भी ट्रायंगल हो सकता है, ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है कि कोई पर्टिकुलर ट्रायंगल जो ऐसा दिखे वही हो सकता है। ट्रायंगल अगर ऐसा दिखेगा तो भी वो ट्रायंगल है, ट्रायंगल अगर ऐसा दिखेगा तो भी वो ट्रायंगल है। मैं सभी टाइप्स ऑफ triangles की एक बार में ही यहां पे बात करता हूं। तो ट्रायंगल किसी भी प्रकार का हो उसमें हमेशा तीन एंगल होंगे। तो मान लीजिए एंगल ए होता है, एंगल बी होता है, एंगल सी होता है। जब आप तीनों एंगल्स को सम करोगे तो हमेशा और हमेशा आपको 180 डिग्री मिलेगा। इसीलिए याद रखिएगा कि angle sum property of a triangle आपको यह कहता है कि एक ट्रायंगल में जितने भी एंगल्स होते हैं उन सब का सम आपको हमेशा 180 डिग्री मिलता है। तो इसी तरीके से मेरा मन हुआ कि ये जो ट्रायंगल मैंने बनाया है ये सही बनाया है या गलत। तो यहां पे तीन एंगल्स हैं, तीनों का सम करके देखो। पहला एंगल 50 है, अगला एंगल 60 है और अगला एंगल 70 है। अगर तीनों को आप ऐड करोगे तो 50 प्लस 60 होता है 110, 110 में 70 जोड़ेगा तो बनेगा 180 डिग्री, यानी कि तीनों एंगल का जो सम है क्योंकि वो 180 है, इसका मतलब ये जो ट्रायंगल है एकदम सही बना है, कोई इशू नहीं। फिलहाल हम बात ये नहीं कर रहे थे कि सही है या गलत है, हम बात कर रहे थे कि ये ट्रायंगल एक्यूट क्यों है।
तो मैंने आपसे कही थी बात कि जो एक्यूट एंगल होता है वो वो एंगल है जो कि 90 से छोटा है। तो यहां पे आप देख सकते हो इस ट्रायंगल के तीनों के तीनों एंगल जो है 90 से छोटे हैं। किससे छोटे हैं? 90 से छोटे हैं। एक्यूट एंगल मतलब वो एंगल जो कि 90 से छोटा है। याद रखना, एक्यूट एंगल वो एंगल होता है जो कि 90 से छोटा है। तो तीनों एंगल्स क्या है? 90 से छोटे हैं। भाई जब तीनों एंगल 90 से छोटे हैं, इसका मतलब ये जो ट्रायंगल आपके सामने बना, ये ट्रायंगल आपके सामने बन चुका है एक्यूट एंगल्ड ट्रायंगल। अच्छा, हम पढ़ाई किसकी कर रहे थे वो तो नहीं भूल गए, हम पढ़ाई कर रहे थे टाइप्स ऑफ triangles की, और उसमें पहला क्लासिफिकेशन है on the basis of angles, और उसमें पहला कौन सा था? एक्यूट एंगल्ड ट्रायंगल, जिसमें हमने ये पढ़ा कि एक ऐसा ट्रायंगल जिसमें तीनों एंगल का जो मेजरमेंट है वो आपके 90 डिग्री से आना चाहिए छोटा। अगर ऐसा होता है तो वो ट्रायंगल जो है आपके पास एक्यूट एंगल बनता है। अब बात आती है कि ठीक है सर, आपने एक्यूट एंगल समझा दिया, दूसरा कौन सा ट्रायंगल होता है? तो दूसरा ट्रायंगल आपके पास होता है राइट एंगल्ड ट्रायंगल। कौन सा ट्रायंगल? दूसरा ट्रायंगल है आपके पास राइट एंगल्ड ट्रायंगल। समझिए, जो राइट एंगल्ड ट्रायंगल होता है, अच्छा ये जो आखिरी में मैंने ऐसे सिंबल बना दिया, ये सिंबल एक्चुअली डिनोट करता है राइट एंगल्ड, और ये जो सिंबल है वो क्या है? ट्रायंगल है। तो ये पढ़ सकते हैं अपन इसको राइट एंगल्ड ट्रायंगल। ये जो शॉर्ट फॉर्म है आप कभी भी एग्जाम में इस्तेमाल मत करिएगा, आप एग्जाम में पूरा नाम लिखेंगे तभी काम बनेगा। हां, इस सिंबल का कहीं कहीं यूटिलाइजेशन हो सकता है, कहां हो सकता है उसका मैं बाद में डिटेल डिस्कशन करूंगा, पर आप एग्जाम में ऐसे नहीं लिखेंगे, आप एग्जाम में लिखेंगे राइट एंगल्ड ट्रायंगल। मैंने समय बचाने के लिए काम किया। तो सुनो, तो अब राइट एंगल ट्रायंगल सर क्या होता है? तो राइट एंगल ट्रायंगल की अगर मैं बात करूं तो एक ऐसा ट्रायंगल है जिसमें एक एंगल 90 डिग्री है। क्या है? जिसमें एक एंगल 90 है। एक के अलावा बाकी सारे एंगल कुछ भी हो सकते हैं। इनफैक्ट बाकी जो एंगल होते हैं वो एक्यूट ही होते हैं। जैसे कि मैं यहां पे एक बनाता हूं, मान लो एक ट्रायंगल हमने बनाया कुछ इस प्रकार से, नाम रख दिया इसका ए, ये है हमारे पास बी, ये है हमारे पास सी, और ये जो एंगल है हमारे पास 90 डिग्री है। तो क्या ये एंगल राइट एंगल ट्रायंगल हो गया? क्या ये ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल हो गया? बिल्कुल है ये राइट एंगल ट्रायंगल, क्योंकि उसमें एक एंगल 90 डिग्री है। सर बाकी एंगल्स के बारे में आप क्या कहना चाहते हो? जैसे कि सर ये एंगल ए है, ये एंगल सी है, इनके बारे में क्या? तो चलिए थोड़ी सी बातें अपन इनके बारे में कर लेते हैं। तो यहां पे आपके पास तीन एंगल हैं, ये एंगल एंगल बी है, ये एंगल एंगल ए है, और ये एंगल आपके पास एंगल सी है। तो यहां पे एंगल सम प्रॉपर्टी तो होल्ड करेगी भैया, वो तो हर जगह होल्ड करती है, हर ट्रायंगल में होल्ड करती है। तो उसके हिसाब से जब आप एंगल ए, जब आप एंगल बी और जब आप एंगल सी, इन तीनों को ऐड करेंगे तो आपको 110% 180 डिग्री मिलेगा।
एंगल बी जो है उसको 90 रख दो तो यहाँ पे angle A plus 90 plus angle C की वैल्यू आपको 180 मिलेगी। आप 90 को उस तरफ भेज दीजिए तो angle A plus angle C की वैल्यू जो है आपको 180 माइनस 90 मिलेगा। 180 में से 90 घटाओगे आपको आंसर 90 मिलेगा, यानी कि angle A plus angle C की जो वैल्यू है आपको यहाँ पे 90 मिलेगा। इनफैक्ट ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि जब भी आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है तो उसमें जो ये बीच वाला एंगल है वो तो 90 रहेगा, पर बाकी जो दो एंगल होते हैं उन दोनों एंगल का सम हमेशा और हमेशा 90 ही होगा, 90 से ना ज्यादा 90 से ना कम। अगर मैं यहां पे एंगल ए को 30 डिग्री बोल देता हूं, मैंने क्या बोला कि मेरा एंगल ए जो है वो 30 है, और मैंने आपको चैलेंज किया कि मुझे एंगल सी निकाल के दिखाओ, तो आप बोलेंगे कि सर जो आपका एंगल सी है वो 60 होने के अलावा और कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि जब आप 60 और 30 ऐड करेंगे तो आपके पास 90 बनेगा। इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, हमेशा ये प्रॉपर्टी होल्ड करती है। मान लीजिए एक दूसरा राइट एंगल आपके सामने बनाता हूं, मान लो ये वाला एक राइट एंगल ट्रायंगल मैंने बना दिया, नाम रख दिया इसका P, इसको बोला मैंने Q, इसको बोला मैंने R, और यहां पे जो एंगल Q है मैंने इसको बोल दिया 90 डिग्री। और मैंने आपसे सवाल किया कि यहां पे जो बाकी दो एंगल बचे हैं उनके बारे में क्या, तो आप बोलोगे सर ये एंगल तो आपने बोल दिया है 90 है, यहां पे एक एंगल बचता है एंगल P और यहां पे ये एंगल बचता है एंगल R। क्योंकि हमारा Q जो है 90 के बराबर है, इसका मतलब एंगल P और एंगल R जो है ये हमें 90 डिग्री के बराबर मिलेगा, उनका सम जो है हमें 90 डिग्री के बराबर मिलेगा। अच्छा एक बात बताओ, अगर इन दोनों का सम 90 डिग्री के बराबर है तो एंगल P और एंगल R क्या होंगे? तो आप बोलेंगे कि सर ये जो दोनों एंगल हैं ये दोनों एंगल आपके पास एक्यूट एंगल होंगे। इनफैक्ट यहां पे भी जो आपका एंगल ए और एंगल सी है ये भी क्या थे, ये भी आपके पास एक्यूट एंगल थे। तो याद रखना इस बात को कि अगर एक राइट एंगल ट्रायंगल है तो उसमें बीच वाला एंगल 90 है तो बाकी बचे दोनों एंगल एक्यूट होंगे और उनका जो सम है वो हमेशा 90 डिग्री होगा। क्लियर है राइट एंगल ट्रायंगल? ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। चलिए, तो ये क्वेश्चन तो होता है खत्म। तो ये दूसरा क्लासिफिकेशन था, कहां गया भाई क्लासिफिकेशन? ये रहा क्लासिफिकेशन। ये दूसरा क्लासिफिकेशन था on the basis of angles पे। अब आता है आपके पास नंबर थ्री वाला क्लासिफिकेशन, जिसको आइडेंटिफाई करने में बड़ी परेशानियां होती है बच्चों को। जो तीसरा क्लासिफिकेशन है उसको आप बुलाते हैं ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल। क्या बुलाते हैं आप उसको? आप उसको बुलाते हैं ऑब्ट्यूस एंगल्ड ट्रायंगल। अब ये जो ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल होता है उसमें सबसे पहला शब्द जो है वो है ऑब्ट्यूस। एक्यूट का मतलब हमने थोड़ी देर पहले समझा था कि वो एंगल जो कि 90 डिग्री से कम होता है, तो ऑब्ट्यूस का मतलब है वो एंगल जिसका सम जो है जिसकी वैल्यू जो है, जिसका जो मेजरमेंट है वो 90 डिग्री से बड़ी है। तो यहां पे अगर मैं आपको ऑब्ट्यूज ट्रायंगल बनाने की कोशिश करूंगा तो उसमें कुछ ऐसा है कि कम से कम एक, या कह लो सिर्फ एक, कम से कम एक नहीं सिर्फ एक एंगल जो है उसका मेजरमेंट 90 से बड़ा होगा। जैसे कि मान लो इस एंगल को बोल दिया मैंने कि ये एंगल जो है 120 डिग्री के बराबर हो गया, तो 120 हो गया, 60 बचा, मान लो इसको 30 बोल दो, और नहीं 30, हाँ चलो 30 बोल दो, और इसको भी आप क्या बोल दो, इसको भी आप 30 बोल देते हैं। तो यहां पे ये एक ट्रायंगल बना, सही है, मेजरमेंट सही है क्योंकि तीनों को ऐड करोगे ना 180 बनता है। इंपॉर्टेंट ये है कि यहां पे जो ये एंगल बना है, ये एंगल का जो मेजरमेंट है 120 डिग्री, ये आपके 90 डिग्री से क्या है, बड़ा है। भाई 90 डिग्री से बड़ा है, इसका मतलब ये जो एंगल है वो क्या है, वो एंगल आपके पास ऑब्ट्यूस एंगल है। और एंगल अगर ऑब्ट्यूस है यानी कि ट्रायंगल जो है वो ऑब्ट्यूस एंगल्ड ट्रायंगल आपके सामने बनता है। अब यहां पे क्वेश्चन आता है, क्या एक ट्रायंगल में एक ऑब्ट्यूस एंगल होगा या ऑब्ट्यूस एंगल ज्यादा भी हो सकते हैं? तो हमेशा यह बात याद रखिएगा कि अगर आपके पास कोई सा भी एक ट्रायंगल है उसमें हमेशा सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑब्ट्यूस एंगल होगा, एक से ज्यादा ऑब्ट्यूस एंगल एग्जिस्ट कर ही नहीं सकते हैं। आप कभी नहीं कह सकते हो कि दो ऑब्ट्यूस एंगल होंगे या तीनों के तीनों एंगल ऑब्ट्यूस हो जाए, यह बिल्कुल ही गलत बात होगी। एक ट्रायंगल में only one obtuse angle can exist. यहां पे ही देख लो, ये वाला एंगल 120 हो गया, ऑब्ट्यूस हो गया। अब ये वाला 120 अगर ऑब्ट्यूस है तो ये जो बाकी दोनों एंगल है इनको एक्यूट रहना ही पड़ेगा। जैसे कि राइट ट्रायंगल में था ना, अगर एक एंगल 90 हो गया तो बाकी बचे दो एंगल क्या होंगे, वो भी आपके एक्यूट होंगे। तो वही कुछ आपके ऑब्ट्यूस एंगल में भी फॉलो अप होता है। तो इन बातों को थोड़ा सा ध्यान रख लेना। तो यहां पे कुछ बातें मैंने आपसे कर ली, तीनों टाइप के triangles मैंने आपको बता दिए। अब इन तीनों टाइप ऑफ triangles में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आ रही थी राइट एंगल ट्रायंगल में। याद रखना राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में कि जो आपका राइट एंगल ट्रायंगल होता है उसमें जो सेंट्रल एंगल है 90 होता है, बाकी दोनों एंगल एक्यूट होते हैं और एक ट्रायंगल में एक ही राइट एंगल आ सकता है। ऐसा नहीं हो सकता है कि एक ट्रायंगल में एक से ज्यादा राइट एंगल आ जाए, दो राइट एंगल आ जाए, तीन राइट एंगल आ जाए, ऐसा कभी नहीं हो सकता। Only one right angle possible है और अगर ऑब्ट्यूस लेते हो तो उसमें भी सिर्फ एक ही ऑब्ट्यूस एंगल पॉसिबल है। चलिए, तो इन सारे कॉन्सेप्ट्स को खत्म करने के बाद हम सीख गए कि टाइप्स ऑफ triangles क्या हो सकते हैं on the basis of angles. अब बात आती है कि on the basis of sides कितने टाइप्स ऑफ ट्रायंगल हो सकते हैं। तो साइड्स के बेसिस पे भी आपके पास तीन टाइप्स के ट्रायंगल हो सकते हैं। चलिए देखते हैं कि कौन से तीन टाइप्स ऑफ ट्रायंगल हो सकते हैं। पहला जो ट्रायंगल होता है आप इसको कहते हैं स्केलियन ट्रायंगल। नाम लिखते हैं हम, इसका नाम है स्केलियन ट्रायंगल। अब ये जो स्केलियन ट्रायंगल होता है ये क्या होता है? तो स्केलियन ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसमें तीनों साइड के जो लेंथ होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, वो सेम नहीं हो सकते। मान लो मैंने एक ट्रायंगल बनाया कुछ इस प्रकार से, ट्रायंगल का नाम रख दिया मैंने ए, ये है बी, ये है सी, इसमें तीन साइड है, ए बी का लेंथ थ्री है, ए सी का लेंथ फोर है, बी सी का लेंथ आपके पास फाइव है। तो यहां पे जो तीनों साइड्स हैं इन तीनों साइड्स का लेंथ क्या है, डिफरेंट है। भाई जब तीनों साइड का लेंथ क्या है, डिफरेंट है, तो ये ट्रायंगल कौन सा हो गया, ये ट्रायंगल जो है आपके पास स्केलियन ट्रायंगल हो गया। अब यही सुनना, स्केलियन ट्रायंगल जो होता है इसमें एक और खास प्रॉपर्टी होती है। इसमें प्रॉपर्टी ये होती है कि जो तीनों एंगल बनते हैं, एंगल ए बना, एक एंगल बी बना और एक एंगल सी बना, ये तीनों एंगल का मेजरमेंट भी डिफरेंट होता है। इन तीनों एंगल्स में से कोई भी एंगल सेम नहीं हो सकता है। यानी कि स्केलियन ट्रायंगल वो ट्रायंगल है जहां पे साइड्स भी डिफरेंट है, उनके साइड की लेंथ भी डिफरेंट है और उनका एंगल का मेजरमेंट भी क्या है, वो भी डिफरेंट है। चलो बहुत अच्छी बात है। अब स्केलियन ट्रायंगल तो हमने समझ लिया। जो दूसरा टाइप ऑफ ट्रायंगल होता है आपके लिए, आप उस ट्रायंगल को बुलाते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल। क्या बुलाते हैं आप उसको? आप उसको बुलाते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल। ये जो आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है एक ऐसा ट्रायंगल होता है जिसमें दो साइड का जो लेंथ है वो सेम है। मान लो मैं ट्रायंगल बनाता हूं, ट्रायंगल मान लीजिए कुछ ऐसा है, ये पॉइंट आपके पास ए है, ये पॉइंट आपके पास बी है और ये पॉइंट आपके पास सी है। अब ये जो तीन पॉइंट्स आपने बनाए हैं, ये यहां पे एक ट्रायंगल बना है एबीसी। मान लो इस ट्रायंगल में जो एबी वाला साइड है इसकी लेंथ जो है आपके एसी के इक्वल है। जो एबी वाला साइड है इसकी जो लेंथ है मान लीजिए एसी के इक्वल है। बीसी वाला साइड डिफरेंट है, यहां पे जो बीसी वाला साइड है ये साइड डिफरेंट है, इसका लेंथ सेम नहीं है। सेम किसका लेंथ है? तो सेम है लेंथ एबी का और सेम है लेंथ एसी का। जब भी कुछ ऐसा दिख जाए मतलब समझ जाइएगा कि ये ट्रायंगल क्या है, ये ट्रायंगल जो है आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है। मान लो ये साइड का लेंथ सिक्स है, इस साइड का लेंथ आपके पास सिक्स है, तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गया। क्यों बन गया? क्योंकि दो साइड्स का लेंथ क्या है, सेम है। अच्छा, जैसे कि स्केलियन ट्रायंगल में एक प्रॉपर्टी थी कि तीनों साइड्स का लेंथ जब अलग-अलग था तो एंगल भी डिफरेंट था, ऐसा ही कुछ हमें ऑब्जर्व करने को मिलता है एक आइसोसेलेस ट्रायंगल में। आइसोसेलेस ट्रायंगल में इस साइड के ऑपोजिट वाला एंगल बनता है एंगल सी और इस साइड के ऑपोजिट वाला एंगल बनता है एंगल बी। क्या है मैंने बोला, वापस से सुन लो, ये जो साइड ए बी है इसका ऑपोजिट वाला एंगल एंगल सी और ये जो साइड ए सी है इसका ऑपोजिट वाला एंगल एंगल बी। अब भाई साइड क्या थे, सेम थे, तो साइड जब सेम थे तो इनके जो ऑपोजिट एंगल हैं वो भी क्या होंगे, उनका भी मेजरमेंट इक्वल होगा। हाँ, यहां पे जो एंगल ए है ये डिफरेंट होगा नो डाउट, लेकिन इसमें जो बाकी दो एंगल हैं बी और सी जो कि ऑपोजिट एंगल्स हैं, किन के ऑपोजिट एंगल हैं, तो आपके इक्वल साइड के ऑपोजिट एंगल है, उनका मेजरमेंट क्या होता है, उनका मेजरमेंट जो है सेम होता है। तो याद रखिएगा आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड्स इक्वल होते हैं और उन दोनों साइड के जो ऑपोजिट वाले एंगल्स होते हैं वो भी आपके इक्वल होते हैं। तो ये तो सेकेंड ट्रायंगल अपन ने डिस्कस कर लिया। अभी थर्ड ट्रायंगल कौन सा आता है, तो थर्ड ट्रायंगल जो आपके पास है आप उस ट्रायंगल को बुलाते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। क्या बुलाते हैं आप इस तीसरे ट्रायंगल को? तीसरे ट्रायंगल को आप बुलाते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। अब जरा समझते हैं कि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल एक ऐसा ट्रायंगल है जिसमें तीनों साइड का जो लेंथ है वो सेम है। मान लीजिए हम एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करते हैं, ये है आपके पास ट्रायंगल, ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, ये पॉइंट है सी। इसमें मान लो ए बी का लेंथ 5 है, ए सी का लेंथ 5 है और आपके बी सी का भी लेंथ क्या है, 5 है। तीनों साइड का लेंथ क्या कर दिया मैंने, सेम कर दिया। अगर तीनों साइड का लेंथ सेम है यानी कि मेरा ए बी जो है बी सी के बराबर है और ये जो है ए सी के बराबर है, ऐसा टाइप ऑफ ट्रायंगल जो है उसी को आप बुलाते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। क्या बुलाते हैं आप उसको? आप उसको बुलाते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। अब अगर ये ट्रायंगल इक्विलेटरल है यानी कि यहां पे भी कुछ प्रॉपर्टी होल्ड तो करनी चाहिए। क्या प्रॉपर्टी है एंगल्स में? इस ट्रायंगल में तीन एंगल हैं, एक एंगल ए है, दूसरा एंगल बी है और तीसरा एंगल जो है आपके पास सी है। स्केलियन में तीनों साइड्स डिफरेंट थे, तीनों एंगल्स भी डिफरेंट हुए। आइसोसेलेस में दो साइड सेम हुए, दो एंगल भी सेम हो गए और इक्विलेटरल में तीनों साइड सेम हो गए, यानी कि तीनों एंगल्स भी क्या हो गए, सेम हो गए। इनफैक्ट आपको जान के खुशी होगी कि ये जो तीनों एंगल्स की वैल्यू है, इन तीनों एंगल की वैल्यू आपके पास निकल के आती है 60 डिग्री। क्या निकल के आती है आपके पास? इन तीनों की वैल्यू आपके पास निकल के आती है 60 डिग्री। जी हां, यानी कि जो इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है उसमें तीनों साइड तो सेम होते ही होते हैं, साथ में जो तीनों एंगल्स होते हैं वो भी सेम होते हैं और उनकी वैल्यू 60 डिग्री है। दुनिया में कोई सा भी इक्विलेटरल ट्रायंगल आप बना लीजिए, उसमें जो तीनों एंगल है उनकी वैल्यू 60 ही होगी। मान लो आप एक छोटा इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाते हो जिसका साइड 3 3 3 है, इसमें तीनों एंगल कितने होंगे? तीनों एंगल 60 होंगे। मान लीजिए आप एक बड़ा ट्रायंगल बनाते हैं जिसमें साइड जो है आपके पास 6 6 और 6 है, इसमें भी जो तीनों एंगल्स हैं वो कितने होंगे? वो आपके पास 60 डिग्री होंगे। तो I hope आपको समझ में आ चुका है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल आखिरकार होता क्या है। तो यहां पे जो हमारा क्लासिफिकेशन था triangles का on the basis of angles and on the basis of side, वो होता है खत्म। और आपको ये पूरा क्लासिफिकेशन दिमाग में याद रखना है, बहुत जरूरी डिस्कशन है। पूरा चैप्टर जो है ना, हर बार आप इन नामों को देखेंगे, इन नामों को पढ़ेंगे, इन नामों से कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन आपके पास रहेगी। तो on the basis of side, acute, right और ऑब्ट्यूज।
And on the basis, sorry, on the basis of angle acute, right and obtuse, and on the basis of side scalene, isosceles and equilateral. चलिए, तो यहाँ पे जो आपके पास triangles का क्लासिफिकेशन है वो यहाँ पे होता है खत्म। अब बात आती है कि सर आपने introduction दिया था, यहाँ पे आपने हमें पढ़ाया कि ट्रायंगल क्या होता है, यहाँ पे आपने हमें पढ़ाया कि ट्रायंगल के टाइप्स क्या होते हैं, उनके क्लासिफिकेशंस क्या होते हैं। इन सारी बातों के साथ में मैंने आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बताई है जिसको और अच्छे से ध्यान रखना है कि ट्रायंगल का क्या होता है, एक एंगल सम प्रॉपर्टी होती है, और एंगल सम प्रॉपर्टी के अनुसार अगर कोई भी ट्रायंगल है तो उसमें तीनों एंगल का सम कितना होना चाहिए, 180 होना चाहिए। अगर इन सारी बातों को आप ध्यान रखेंगे तब जाके आपका ये चैप्टर थोड़े प्रॉपर तरीके से शुरू हो पाएगा। अब बात आती है कि सर ठीक है, ये सारी चीजें तो हम सीख गए, ट्रायंगल के नाम को हम कैसे रखें, बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, याद रखिएगा। ट्रायंगल के हम नेमिंग कैसे करें, जैसे हमारे पास तो सर बहुत सारे ट्रायंगल होते हैं, इन ट्रायंगल की हम नेमिंग कैसे करें। तो ट्रायंगल को जो होता है अलग-अलग तरीके से आप नेमिंग कर सकते हैं। जैसे कि मान लो एक बड़ा सिंपल सा ट्रायंगल मैं ले लेता हूं, ये वाला ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल है ए, इसका एक पॉइंट लिया बी, मैंने एक पॉइंट क्या ले लिया सी। तो ये ट्रायंगल का मैं नेम क्या कर दूंगा, मैं बोल दूंगा कि ये ट्रायंगल है एबीसी। तो आप इसको क्या लिखते हैं, आप इसको लिखते हैं ट्रायंगल एबीसी। पर इसी चीज को, कितना लंबा नाम हो गया ना, इसी चीज को लिखने का एक छोटा सा तरीका है। क्या तरीका है कि जो ट्रायंगल सिंबल है इसकी जगह आप छोटा सा ट्रायंगल बनाइए और यहां पे आप लिख दीजिए ए बी सी। तो ये जो यहां पे मैंने सिंबॉलिक फॉर्म में चीजें लिखी, इसको ध्यान रखिएगा। मान लो यहां पे एक दूसरा ट्रायंगल अपन बनाते हैं और दूसरा ट्रायंगल जो है आपके पास कुछ ऐसा है और मैंने आपको बोला कि मुझे इस ट्रायंगल का नाम रख दो, तो आप बोलोगे ठीक है सर, आप ऐसा लिख लो ट्रायंगल डी ई एफ। ये आपने क्या कर दी, इस ट्रायंगल की जो है नेमिंग कर दी है। ट्रायंगल का सिंबल बनाया, डी बनाया, ई बनाया, एफ बनाया और आपके सामने क्या हो गया, ट्रायंगल डीईएफ बनके तैयार है। तो कभी भी ट्रायंगल एबीसी, ट्रायंगल डीईएफ ऐसा मत लिखना, एक छोटा सा सिंबल और बस उसका नाम आप लिख दीजिए। और नाम लिखने में भी आप अलग-अलग तरीके अपना सकते हैं, जरूरी नहीं है कि इसको डीईएफ बोलना है, आप चाहो तो इसको ईएफडी बोल दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप चाहो तो इसको ईएफडी बोल दोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, अगर आपका मन करे तो आप इसको ट्रायंगल डीएफई बोल दीजिए तो भी सेम बात है, तो भी फर्क नहीं पड़ता है। तो नाम किसी भी प्रकार से रख सकते हैं, बस उसके वर्टेक्स उस नाम में आने चाहिए। किसी भी ऑर्डर में हम ट्रायंगल का नाम जो है वहां पे रख देंगे। चलिए, तो ये डिस्कशन था थोड़ा सा हल्का सा ट्रायंगल के नेमिंग के बारे में, बाकी मेजरमेंट वगैरह के बारे में तो मैंने आइडिया दे दिया है। एक हल्की सी छोटी सी और चीज बच गई है, उसको भी सुन लो कि सर क्या हम किसी ट्रायंगल को देख के बता सकते हैं क्या कि वो एक्यूट है कि ऑब्ट्यूज है कि राइट एंगल है, ऐसा देख के बता सकते हैं क्या? तो हाँ, हम बता सकते हैं।
दुनिया में जितने भी एक्यूट एंगल है हमेशा आपको इसी फॉर्मेट में दिखेंगे। ये जो फॉर्मेट दिया है ना मैंने, ये वाला, इस तरीके से जितने भी एक्यूट है, मैं आपको चैलेंज करता हूं कि कोई भी ऐसा एक्यूट फाइंड कर दो जो इस तरीके से ना दिखे तो मैं मान जाऊंगा। इसलिए बोल रहा हूं दुनिया में जितने भी एक्यूट एंगल है हमेशा आपको इसी फॉर्म में दिखेंगे। तो ऐसा डायग्राम दिख जाए तो समझ जाइएगा कि आपका ट्रायंगल जो है एक्यूट ट्रायंगल है। अच्छा, एक और बात सुन लो, दुनिया में जितने ऑब्ट्यूज triangles हैं वो हमेशा कुछ आपको इस फॉर्मेट में दिखते हैं, ठीक है। यानी कि वहां पे जो एक एंगल होता है थोड़ा सा वाइडेंड रहता है। वाइडेंड इसलिए रहता है क्योंकि उस एंगल की जो वैल्यू है आपके 90 डिग्री से बड़ी है, उसका जो एक एंगल है आपके पास ऑब्ट्यूज है। तो इस टाइप के दिखने वाले ट्रायंगल आपके एक्चुअली ऑब्ट्यूज कहलाते हैं। और तीसरा तरीका होता है राइट एंगल ट्रायंगल। तो राइट एंगल ट्रायंगल का दिखने का तरीका तो आप सभी जानते हैं कुछ इस प्रकार से होता है। तो ये सारी बातें थी एक ट्रायंगल के बारे में कि एक्यूट ऐसा दिखता है, ऑब्ट्यूज आपके पास ऐसा दिखता है, और जो राइट की बात करें तो राइट ट्रायंगल जो है आपके पास कुछ इस प्रकार से दिखता है। क्लियर है चीजें, कहीं कोई इशू तो नहीं? अच्छा, अब एक और छोटी सी बात सुन लेना, वो भी बड़ी जरूरी चीज है। अगर मैं कहूं कि आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, क्या कहूं कि अगर आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ऐसा ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टाइप का ले लो। राइट एंगल ट्रायंगल का नाम है ए बी सी, ऐसा मैंने कह दिया। और इस राइट एंगल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी बड़ी खास है, इसको हम राइट एंगल्ड तो बुला ही रहे हैं, इसको हम राइट एंगल्ड तो बुला ही रहे हैं, साथ में हम इसको आइसोसेलेस भी बुला रहे हैं। तो यहां पे मैंने इस ट्रायंगल में दो दो प्रॉपर्टी जोड़ने की कोशिश की है। कौन सी दो प्रॉपर्टी? मैं इसको राइट एंगल्ड भी बुला रहा हूं और मैं इसको आइसोसेलेस भी बुला रहा हूं। तो एक बात बताओ, एक ऐसा ट्रायंगल जो राइट एंगल्ड भी है और जो आइसोसेलेस भी है, इसका मतलब समझे आप? मैं समझाता हूं। ये 90 है और इसमें कौन से दो साइड इक्वल करना चाहते हो? तो याद रखो, जब भी एक राइट एंगल्ड आइसोसेलेस ट्रायंगल लेते हो तो ये वाला साइड ए बी वाला साइड और जो बीसी वाला साइड होंगे ये आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो हम कह सकते हैं कि इस ट्रायंगल में हमारे पास ए बी और हमारे पास जो बीसी है वो इक्वल है। अब मेरा मन हुआ कि अच्छा ए बी और बीसी इक्वल है, तो क्या मुझे कोई बता सकता है कि एंगल ए और एंगल सी का मेजरमेंट क्या है? तो बता सकते हैं। कैसे सर? तो सुनो भाई, हमारा ए बी वाला साइड हमारे बीसी वाले साइड के इक्वल है। हाँ सर इक्वल तो है। तो अगर ए बी और बीसी इक्वल है तो इनका जो ऑपोजिट एंगल है, ये एंगल कितना हो गया, एंगल ए हो गया, ये एंगल कितना हो गया, एंगल सी हो गया। इन दोनों की वैल्यू क्या होगी सर? इन दोनों की वैल्यू इक्वल होगी। ऐसा क्यों? तो ट्रायंगल कैसा है, आइसोसेलेस है, तो जो उनके ऑपोजिट साइड के ऑपोजिट एंगल्स होते हैं वो भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं।
यानी कि हम बोलेंगे कि यहाँ पे जो एंगल ए है और एंगल सी है ये इक्वल है। सर इससे फायदा क्या मिला? तो सुनना है फायदा क्या मिला। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक चीज बताई थी कि अगर एक राइट एंगल ट्रायंगल है तो उसमें जो दो एंगल्स बनते हैं उनका सम कितना होता है हमेशा? सर 90 होता है, आपने पढ़ाया था। यानी कि यहाँ पे angle A plus angle C का जो सम है आपको 90 डिग्री मिलेगा। अच्छा, अब एंगल सी की वैल्यू क्या रख सकते हो आप? एंगल ए रख सकते हो। देखो इक्वल है तो एंगल सी की वैल्यू क्या रख सकते हो आप? एंगल ए रख सकते हो। तो यहां पे जो एंगल सी है इसकी जगह आप एंगल ए डाल देंगे, कितना सम होगा? 90 के बराबर। Angle A plus angle A, क्या मैं 2 टाइम्स ऑफ एंगल ए बराबर 90 लिख सकता हूं? बिल्कुल सर, कोई इशू नहीं है। क्या मैं इस ए को नीचे भेज सकता हूं? बिल्कुल सर, कोई इशू नहीं है। इसका मतलब एंगल ए की वैल्यू 90 डिग्री अपॉन 2 आ जाएगी और 90 अपॉन 2 का मतलब है कि मेरा जो एंगल ए है वो 45 डिग्री बन जाएगा। और मेरा एंगल ए अगर 45 बनता है तो क्या हुआ, सुनना, एंगल ए अगर 45 बनता है तो एंगल सी तो एंगल ए के इक्वल है। भाई हमारा एंगल सी हमारे एंगल ए के इक्वल है, इसका मतलब हमारा एंगल सी क्या है, वो भी हमारे पास 45 डिग्री है। और यही चीज मैं आपको पढ़ाना चाहता था कि अगर कोई बोले राइट एंगल्ड आइसोसेलेस ट्रायंगल तो समझ जाइएगा कि ये वाला एंगल भी 45 होगा और ये वाला भी एंगल 45 होगा, और उसका मैंने प्रूफ यहां पे दिया है। अभी जो चैप्टर आगे बढ़ेगा ना तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, बट मेरा ऐसा मानना है कि ये चीजें काफी फंडामेंटल है, ये चीजें आपको मालूम होनी चाहिए जिससे आप क्वेश्चन को बहुत आसान तरीके से कर पाओ। तो क्या कंक्लूजन निकला? कंक्लूजन ये निकला कि अगर आपके पास एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल है तो ठीक है, उसमें ये वाला साइड और ये वाला साइड इक्वल है, यानी कि राइट एंगल तो है ही है, तो साथ में लिखो कि ये राइट एंगल्ड तो है ही है, राइट एंगल्ड के साथ ये आइसोसेलेस भी है। तो राइट एंगल्ड आइसोसेलेस ट्रायंगल में ये अगर 45 है तो ये भी कितना होगा, वो भी आपके पास 45 होगा। ये हमेशा ट्रू है, कभी भी गलत नहीं होता है। दुनिया में कोई सा भी राइट एंगल्ड आइसोसेलेस ट्रायंगल आप ले लीजिए, ये जो एंगल्स हैं हमेशा आपको 45 डिग्री मेजरमेंट देंगे ही देंगे। और यहां पे जो introduction Video था जहां पे मुझे आपसे triangles के बारे में बातें करनी थी वो यहां पे होता है खत्म। इतना ही था introduction में। introduction में इसको इसलिए बुलाता हूं क्योंकि मुझे आपको बताना था कि ट्रायंगल होता क्या है, ट्रायंगल से क्या रिलेटेड प्रॉपर्टीज होती हैं, किस टाइप ऑफ ट्रायंगल होते हैं, क्या उनमें एंगल्स के बारे में डिस्कशन हो सकता है, तो वो सारा इंफॉर्मेशन यहां पे मैंने दिया है। ये मत सोचना कि चैप्टर इतना ही था, चैप्टर में तो बहुत सारी बातें बची हैं। इसके बाद वाली Video में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ट्रायंगल या फिर कॉन्ग्रुएंसी शब्द का मतलब क्या है। इसके बाद डिस्कस करेंगे कि कॉन्ग्रुएंसी शब्द का मतलब क्या है, और फिर धीरे-धीरे जो है अपन इस चैप्टर के क्वेश्चन, एक्सरसाइजेस, एग्जांपल्स, उन सब चीजों पे आएंगे। फिलहाल इस Video में बस इतना ही था, लेकिन Video को बंद करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप जरूर यहां पे जान लीजिए। तो यहां पे आपको बताता हूं मैं Magnet Brains के वेबसाइट के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट जगह है अगर आप अपने एजुकेशन को अच्छा करना चाहते हैं तो। फ्री ऑफ कॉस्ट है, टेंशन मत लो।
गूगल क्रोम खोलना, टाइप करना www.magnetbrains.com, वेबसाइट खुलेगी। इसमें सीबीएसई इंग्लिश वाले सेक्शन को सेलेक्ट करना, क्लास 9th को सेलेक्ट करना और आपके सामने क्लास 9th के कोर्सेज खुल जाएंगे। इसमें गौरव मिश्रा का ये जो वॉच नाउ है इसको दबा देना, आपके सामने पूरा कोर्स खुल जाएगा। जो भी चैप्टर का वीडियो देखना है उस पर क्लिक करना, वीडियो प्ले हो जाएगी and that too free of cost, यानी कि कोई भी पैसा नहीं देना है। तीन काम जरूर करने हैं, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, जितना हो सके उतना ज्यादा वीडियो को शेयर। बाकी कमेंट बॉक्स आपके सामने है, जाइए कमेंट करिए। कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड तो उसको भी कमेंट में आप डाल सकते हैं, रिलेवेंट डाउट डालिएगा। So that's all for this video. इसके अगले वीडियो में मैं आपको मिलूंगा जहां पे मैं आपको समझाऊंगा कि आखिरकार ये कॉन्ग्रुएंसी शब्द का मतलब क्या है।